हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं विषय विज्ञान कक्षा 10वीं का अभ्यास प्रश्न पत्र सेट बी का सॉल्यूशन, साइंस का पूरा सॉल्यूशन एक से लेकर के तेईस तक का सेट बी का पूरा सॉल्यूशन बताऊंगा, अथवा के साथ हर एक क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहना। और सेट ए का सॉल्यूशन जिसको चाहिए कमेंट बॉक्स में लिंक पिन कर दूंगा, वहां से देख सकते हैं सेट ए का सॉल्यूशन, है ना। तो सेट बी का सॉल्यूशन देख लेते हैं, सभी एक से लेकर के तेईस तक विथ अथवा के आंसर, और बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर लेकर के आया हूँ हर एक क्वेश्चन का। क्वेश्चन मिला लीजिएगा, सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर पहले नंबर में छः अंक का आपका क्वेश्चन है, छः ऑब्जेक्टिव आपको दिए गए हैं। देखिए, लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्सो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया होने पर क्या होता है, तो हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड जो है वहाँ पे बनता है। आंसर आपका रहेगा हाइड्रोजन एवं गैस एवं आयरन क्लोराइड का निर्माण होता है। आंसर रहेगा ए नंबर का ऑप्शन। इसके बाद है सेकंड है आपका, धातु उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है एल्यूमिनियम, राइट आंसर लगाएंगे। इसके बाद थर्ड है आपका, कार्बन का अपरूप जो विद्युत का सुचालक होता है, तो ग्रेफाइट आंसर लिखेंगे आप, सात नंबर का ऑप्शन। इसके बाद है आपका चार नंबर का प्रश्न, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है तो वो अनंत होती है ना, अनंत आप आंसर लगाएंगे। समतल दर्पण की बात की जा रही है यहाँ पे, तो इसकी फोकस दूरी अनंत होती है। इसके बाद है आपका पाँचवें नंबर का, किसी चालक तार का प्रतिरोध निर्भर करता है तो चालक की लंबाई पर, यानी कि तार की लंबाई पर। तो ये आंसर आपका आ नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद छठवें नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और लास्ट आपका सही विकल्प है, अतिभारण के कारण परिपथ में, अतिभारण क्या होता है, शॉर्ट सर्किट। हमारे घर में विद्युत परिपथ है, उसमें शॉर्ट सर्किट होता हो जाता है, तो उसे ही साइंस की भाषा में हिंदी में अतिभारण कहते हैं, है ना। अब अतिभारण के कारण परिपथ में धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो वो जो होता है परिवर्तित नहीं होता है, यानी कि अपरिवर्तित अरे अपरिवर्तित जो है रहता है। सा नंबर का ऑप्शन इसका छठवें का राइट आंसर लगाएंगे। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे हमारे कंप्लीट हुए। इसके बाद रिक्त स्थान आपके स्टार्ट होते हैं। देखिए तो छः नंबर के रिक्त स्थान आपके रहेंगे। पहला है आपका ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक उपचयित एवं एक अपचयित होता है। तो देखिए उपचयन और अपचयन दोनों अगर साथ साथ हों तो मैंने बताया था कि रेडॉक्स अभिक्रिया यहाँ पे होगी, तो रेडॉक्स इसका आंसर आपको जो है बिल्कुल राइट आंसर लिख देना है। फर्स्ट वाले में रेडॉक्स भर देंगे यहाँ पे खाली स्थान में। इसके बाद सेकंड नंबर का क्वेश्चन आपका दिया गया है, पारे की मिश्र धातु खाली स्थान कहलाती है, तो इसका आंसर आपको अमलगम लिखना है और यही आपका आंसर यहाँ पर सही है, अमलगम सेकंड का, है ना। इसके बाद है आपका थर्ड नंबर का क्वेश्चन, एसिटिक अम्ल का तीन से चार प्रतिशत विलयन खाली स्थान कहलाता है, तो वो जो है यहाँ पे सिरका कहलाता है ना, सिरका। अगर एसिटिक अम्ल को तीन से चार प्रतिशत इसका हम विलयन तैयार करें तो उसे हम सिरका कहेंगे, है ना, सिरका उसे नाम दिया जाता है। इसके बाद आपका चौथे नंबर का प्रश्न रहेगा, खालिस्तान हार्मोन के संश्लेषण के लिए आयोडीन अनिवार्य है, तो थायरॉक्सिन इसका आंसर लिखिएगा। इस प्रकार से आपको थायरॉक्सिन जो है लिखना है। देखिए ये आपका थायरॉक्सिन बिल्कुल राइट यहाँ पे लिखा हुआ है। चार नंबर के प्रश्न का आंसर रहेगा, चार के खाली स्थान में भरेंगे, है ना, क्योंकि थायरॉक्सिन थायराइड ग्रंथि के लिए आवश्यक होता है, जो कि आयोडीन की कमी के कारण मतलब घेंघा रोग से बचाता है हमें। तो ये आपका कंप्लीट रहेगा। तो पांचवा है, विरल माध्यम में विरल माध्यम में प्रकाश की चाल सघन माध्यम की अपेक्षा खाली स्थान होती है, तो अधिक आंसर लगाएंगे इसका, अधिक इसका आंसर आपको लगा देना है पांचवें नंबर के प्रश्न का। इसके बाद है आपका यहाँ पे छः नंबर का प्रश्न नीचे दिया गया है, देख सकते हैं।
अधिक आयु में कुछ व्यक्तियों के नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस दुधिया अथवा धुंधला हो जाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे मोतियाबिंद कहते हैं। यहाँ पे आप आंसर लिख दीजिएगा इस प्रकार से, मोतिया बिंद है ना, बिंद यहाँ पे बिंदी चढ़ाएंगे बाप है, इस प्रकार से आप मोतियाबिंद इसका आंसर जो है लिख देंगे छठवें का, है ना। तो हमारे यहाँ पे खाली स्थान कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके सत्य असत्य नीचे दिए गए हैं। देखिए छः नंबर के जो है कुल सत्य असत्य रहेंगे। तो मेथिल ऑरेंज एवं फिनोफ्थेलिन संश्लेषित अम्ल एवं क्षार सूचक है, तो ये आपको बिल्कुल सत्य रहेगा। पहले नंबर का सत्य लगाएंगे। मछली के हृदय में तीन कक्ष होते हैं, तो ये आपका जो है असत्य हो जाएगा। इसके बाद अनुमस्तिष्क हमारे शरीर में संतुलन के लिए उत्तरदायी है, बिल्कुल सत्य है, है ना। तो सत्य असत्य सत्य, है ना। सेकंड आपका असत्य है, है ना, और दो आपके ऊपर के सत्य हैं। इसके बाद है चार नंबर का प्रश्न, जीन लक्षणों की वंशागति को जो है नियंत्रित करते हैं, तो ये आपका जो है सत्य हो जाएगा। इसके बाद है निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड है, तो ये भी आपका सत्य रहेगा। और प्रकीर्णन प्रकाश का वर्ण, यहाँ पे प्रकीर्णन की जगह जो है यहाँ पे प्रकीर्णित लिखा होना चाहिए था ना, इस प्रकार से प्रकीर्णित ये सही होता है। यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया होगा पेपर में, ये रहेगा प्रकीर्णित प्रकाश का वर्ण प्रकीर्णन करने वाले कणों के साइज पर निर्भर नहीं करता है, तो नहीं करता है कहा गया है यहाँ पर, तो बिल्कुल करता है, तो ये आपका जो है असत्य रहेगा छठवें नंबर का। तो इस प्रकार से सत्य सत्य आपके जो है कंप्लीट हो जाते हैं पूरे छः अंक के। इसके बाद आपके यहाँ होती हैं सही जोड़ियाँ, देख सकते हैं यहाँ पे छः नंबर की सही जोड़ियाँ हैं कुल। पहला प्रश्न है आपका सही जोड़ी में सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसकी जोड़ी क्लोर क्षार अभिक्रिया से मिल जाएगी। इसके बाद है आपका इंसुलिन, इसकी बिल्कुल सामने अग्न्याशय से ये स्रावित होता है इंसुलिन हार्मोन। इसके बाद टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है नर जनन हार्मोन होता है। इसके बाद मेंडल के प्रयोग, तो मटर का, मटर के पौधे पर मेंडल ने प्रयोग किया था, तो मटर का पौधा इससे जोड़ मिल जाएगी। इसके बाद है धारा का चुंबकीय प्रभाव, तो एनआरआई से इसकी जोड़ी मिलाएंगे। इसके बाद इसकी है प्रिज्म, तो वर्ण विक्षेपण से, है ना। तो इस प्रकार से आपकी सही जोड़ियाँ जो है कंप्लीट हो जाएंगी, है ना। तो ये रहेंगे आपकी कंप्लीट यहाँ पर सही जोड़ियाँ। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे पांचवें नंबर का प्रश्न दिया गया है, इसमें एक शब्द या वाक्य में उत्तर दे लिखिए। छः नंबर के पूछे गए हैं। पहले नंबर का प्रश्न है एक्वारेजिया क्या है? तो एक्वारेजिया एक विलयन होता है जो कि, अगर देखिए मैं आपको बताता हूँ, हमारे पास दो अम्ल हैं, देखिए दो बीकर हैं हमारे पास और अम्ल है हमारे पास, है ना। इसमें एक एच सी एल भरा है, इसमें नाइट्रिक अम्ल भरा है मान लो, है ना। अगर हम इन दोनों को एक में एक विलयन में कुड़ेल देते हैं ना, एक विलयन में कुड़ेल देते हैं, तो ये जो विलयन बन जाता है ये एक्वारेजिया कहलाता है। यानी कि दो अम्लों को, मतलब दो अम्ल एच सी एल मिलाया हमने और नाइट्रिक अम्ल मिलाया, है ना, नाइट्रिक एसिड मिलाया, इन दोनों को जब हम मिला देते हैं, एक विलयन में दो अम्ल का विलयन जो है डाल देते हैं, तो वो है वही तो एक्वारेजिया है। आंसर आपका यही रहेगा, है ना। तो आंसर लिखेंगे इस प्रकार से कि मैं भाषा बोल देता हूँ आंसर की, वैसे आंसर नीचे लिखा हुआ है, लिखा हुआ आंसर भी दिखा दूंगा। मैं बोल देता हूँ कि सांद्र एच सी एल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल के तीन अनुपात एक के अनुपात के ताज़ा मिश्रण को, है ना, दो अम्लों के तीन अनुपात एक के ताज़ा मिश्रण को जो है एक्वारेजिया कहा जाता है, है ना, सीधी बात है। तो इस प्रकार से आप आंसर लिख देंगे इसका। इसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, आंसर मैं नीचे लिखे हुए दिखा दूंगा।
अनुवांशिक लक्षणों की वंशागति के नियम किसने दिए? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने। तो मेंडल आपको इसको आंसर जो है लिख देना है, ग्रेगर जॉन मेंडल पूरा आंसर लिखेंगे तो और भी बढ़िया रहेगा। इसके बाद उभयलिंगी पुष्प किसे कहा जाता है? तो जिन पुष्पों में नर एवं मादा दोनों जनन अंग होते हैं उन्हें उभयलिंगी पुष्प कहते हैं, आंसर रहेगा आपका। इसके बाद है आप, आपको केरोसिन, तारपीन का तेल और जल दिए जाएं, है ना, जल दिया जा रहा है और तारपीन का तेल दिया जा रहा है, है ना, और केरोसिन दिया जा रहा है। इनमें से किसमें प्रकाश सबसे अधिक तीव्र गति से चलता है? तो जल आंसर रहेगा आपका, क्योंकि जल में क्यों, तो ये भी आपको लिखना पड़ेगा। तो जल का अपवर्तनांक है ना जो सबसे कम होता है, है ना, इनकी अपेक्षा, तो यहाँ पे इस पे प्रकाश जो है सबसे तेज चलेगा, तीव्र गति से भागेगा, है ना। आंसर रहेगा आपका जल, लिख देंगे आप यहाँ पे जल, क्योंकि यहाँ पे जल का अपवर्तनांक क्या होता है, सबसे कम होता है। इसके बाद लेंस सूत्र आपसे पूछा गया है, तो लेंस सूत्र क्या होता है, one upon U plus one upon V equal, है ना, one upon V equal one upon F. इस प्रकार से आपको लेंस सूत्र जो है लिख देना है, है ना। इसके बाद है यूएनईपी का पूरा नाम, तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम आपका आंसर रहेगा यूएनईपी का। चलिए इनका आंसर लिखे हुए नीचे देख लेते हैं, फिर सभी आपके जो क्वेश्चन हैं इनके भी आंसर हम देखेंगे। यहाँ से छः नंबर से, है ना, हर एक अथवा का आंसर बताऊंगा, बिल्कुल सभी का आंसर एक एक करके, है ना। चलिए पहले मैं आपको इनके आंसर बता देता हूँ लिखे हुए। देखिए तो मैंने सभी का सॉल्यूशन जो है यहाँ पर लिख करके रखा था, मैं आपको वही बता देगा। ये सही विकल्प का सॉल्यूशन रहेगा, ये रिक्त स्थानों का सॉल्यूशन रहेगा, ये आपका रहेगा सत्य असत्य का सॉल्यूशन। इसके बाद आपका सही जोड़ियों का सॉल्यूशन यहाँ पे नीचे दिया गया है, देख सकते हैं सही जोड़ी का। इसके बाद एक शब्द या वाक्य में उत्तर, देखिए तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे एक शब्द या वाक्य में उत्तर का सॉल्यूशन जो है लिखना है। देखिए फर्स्ट का लिखेंगे, सांद्र एच सी एल व सांद्र नाइट्रिक अम्ल के तीन अनुपात एक के अनुपात को ताज़ा मिश्रण को एक्वारेजिया कहते हैं। सेकंड का अनुवांशिकी के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल कहे जाते हैं। इसके बाद आपको उभयलिंगी पुष्प पूछा गया था ना, तो जिन पुष्प में नर एवं मादा दोनों जनन अंग होते हैं तो उन्हें उभयलिंगी पुष्प कहा जाता है। इसके बाद आपको केरोसिन और तारपीन का तेल और जल दिया गया था, इनमें किसका जो है यहाँ पे अधिक होगा, है ना, प्रकाश किस पे तीव्र गति से भागेगा, तो जल पे, है ना, तो क्योंकि जल का अपवर्तनांक है सबसे कम। इस प्रकार है आपका लेंस सूत्र पूछा गया था, तो ये लेंस सूत्र लिखा हुआ है। इसके बाद यूएनईपी का फुल फॉर्म, तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ये आपका आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो जाते हैं, बिल्कुल छः के छः आपके एक वाक्य शब्द में उत्तर। इसके बाद है आपका देखिए क्वेश्चन देख लेते हैं पहले। देखिए तो यहाँ पे यहाँ से हमारे क्वेश्चन जो है स्टार्ट होते हैं, दो अंकीय क्वेश्चन रहेंगे यहाँ से स्टार्ट। और देख सकते हैं वायु में जलाने से पूर्व मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। बोर्ड में लिख करके लिख लेना, ये क्वेश्चन हर बार आता है, बिल्कुल तैयार कर लेना। वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। और अथवा में दिया गया है किसी पदार्थ एक्स है ना, कोई पदार्थ है जैसे विलयन का उपयोग सफ़ेदी करने के लिए होता है, तो इस पदार्थ का सूत्र लिखिए, नाम लिखिए और जल के साथ इसकी अभिक्रिया लिखिए। चलिए छः का उत्तर देख लेते हैं।
प्रश्न क्रमांक छः का उत्तर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहा देख पा रहे होंगे, देख सकते हैं यहाँ पे ये छः का उत्तर दिया गया है सामने। वायु में जलाने से पूर्व मैग्नीशियम रिबन को जो है साफ क्यों किया जाता है, और Jankari Teach चैनल पर आप ये वीडियो देख पा रहे हैं। इस प्रकार से ये आंसर इसका कंप्लीट लिख देना है। इसके बाद छः के अथवा वाले का उत्तर है ना, तो एक ऐसा विलयन जो सफ़ेद हो जाता है और इसकी अभिक्रिया लिखनी थी जल के साथ, तो इस प्रकार से आप इसका लिख देंगे। ये जो है इसकी जल के साथ अभिक्रिया नीचे दी गई है और ये रहेगा आपका, है ना, रासायनिक सूत्र सी ए ओ रहेगा आपका, है ना, और ये आप कैल्शियम ऑक्साइड उसका नाम लिख देंगे, है ना। तो ये आपका कंप्लीट आंसर इसका जो है कंप्लीट हो जाता है छः के अथवा वाले का, है ना। बढ़ते हैं सातवें नंबर के प्रश्न की ओर। आपकी स्क्रीन पर आपको सातवें नंबर का प्रश्न दिखाई देगा, सोडियम को केरोसिन में डुबो करके क्यों रखा जाता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बोर्ड की दृष्टि से, तो इसे तैयार कर लेना बोर्ड के लिए। अभी आंसर बता दूंगा, इसका भी आंसर बताऊंगा, है ना। दोनों का अथवा का देखेंगे, अथवा में ऐसी धातु का उदाहरण दीजिए जो कमरे के ताप पर द्रव होती है। तो द्रव कौन सी होती है, पारा होती है। चाकू से आसानी से काटी जा सकती है, एन ए यानी कि सोडियम। ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक चांदी, ऊष्मा की कुचालक लेड या सीसा, या सीसा लेड बोल देंगे उसे तो चल जाएगा, सीसा, है ना। तो ये आंसर। चलिए इनका सात और आठ का जो है, सात और सात के अथवा का लिखित आंसर नीचे देख लेते हैं। सातवें नंबर के प्रश्न का उत्तर आपके सामने दिया गया है, सोडियम को मिट्टी के तेल या केरोसिन में डुबो करके क्यों रखा जाता है। तो आंसर देख सकते हैं, सोडियम अत्यधिक अभिक्रियाशील धातु है जो खुले में रखने से ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया, अभिक्रिया करके, देखिए यहाँ पर रिपीट हो गया है शायद, तो जो खुले में रखने से अभिक्रिया ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके जो क्या कर लेता है, आग उत्पन्न कर लेता है, इसलिए इसे केरोसिन में डुबो करके रखा जाता है। अब सात के अथवा का उत्तर आप चाहते हैं, देखिए ये रहा सात के अथवा वाले का उत्तर, यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए तो ये आपकी स्क्रीन पर सामने दिखाई दे रहा होगा, तो यही आपको लिखना है, इतना रहेगा इस टाइप का, इस तरफ का यहाँ पे उत्तर आपका दिया गया है, है ना। फर्स्ट जो आसानी से मतलब कमरे के ताप पर द्रव होती है वो पारा रहेगी या मरकरी। इसके बाद आसानी से चाकू से काटी जा सकती है सोडियम, और आपकी विद्युत की सुचालक चांदी रहेगी, और लेड सीसा रहेगा आपका चौथे का आंसर उसी सातवें के अथवा का, है ना। बढ़ लेते हैं आठवें नंबर के प्रश्न की ओर यहाँ पे। तो आठवें नंबर का प्रश्न आपका यहाँ पे दिया गया होगा, देख सकते हैं यहाँ पे द्विखंडन बहुखंडन, है ना, द्विखंडन और बहु बहुखंडन किस प्रकार भिन्न है। देखिए तो आप बोर्ड ऐसे नहीं पूछ रहा है कि द्विखंडन और बहुखंडन में अंतर लिखिए, बोर्ड अब ऐसे लिख देता है कि द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है, तो ये बिल्कुल अंतर ही उसमें पूछा गया है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है ना। ये बिल्कुल नई प्रकार से बनाया है कि किस प्रकार भिन्न है, है ना। यहाँ पे देखिए इसी प्रकार हर क्वेश्चन में पूछा है। पहले लिखते थे कि परागण और निषेचन में अंतर लिखिए, है ना, अब वैसा नहीं लिखा है तो कंफ्यूज मत होइएगा, अंतर ही पूछा है आपसे। द्विखंडन और बहुखंडन में अंतर पूछा है, परागण निषेचन में अंतर पूछा है, है ना। तो बोर्ड के देख करके चल रहा है अभी आपको, है ना। और द्विखंडन बहुखंडन में अंतर, और इसका माँ के शरीर में गर्भस्थ शिशु किस प्रकार पोषण प्राप्त करता है, आठवीं करते देख लेते हैं अथवा के साथ।
तो यहाँ पे आठवें नंबर के प्रश्न का उत्तर दिया गया है, देख सकते हैं आठवें का उत्तर रहेगा द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है। एक तरफ बहुखंडन है, एक तरफ द्विखंडन है, दो अंतर रहेंगे, दो नंबर का क्वेश्चन है, ये आंसर आपको जो है उसमें लिख देना है। इसके बाद आपका पूछा गया था इसके अथवा में, आठवें के अथवा का आंसर था, है ना, गर्भस्थ भ्रूण को माँ के रुधिर से पोषण प्राप्त होता है किस प्रकार से, है ना, प्लेसेंटा के द्वारा। तो ये आप आंसर इसका आठवें का अथवा का लिख देंगे, ये रहेगा आपका आंसर, है ना। चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना जरूर से, और ये आपका कंप्लीट आंसर इसका रहेगा आठवें के अथवा वाले का। इसके बाद नौवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं आपका, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये रहेगा आपका यहाँ पे, है ना। तो नौवें नंबर का प्रश्न नीचे दिया गया है, परागण क्रिया निषेचन क्रिया से किस प्रकार भिन्न है, यानी कि परागण और निषेचन में जो है अंतर पूछा गया है। और एकल जीवों में जनन की चार विधियाँ लिखिए, उनके नाम एवं उदाहरण लिखिए। तो चलिए देख लेते हैं नौवें का उत्तर विथ अथवा, है ना, दोनों का आंसर देख लेते हैं। देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर दिखाई दे रहा होगा, परागण और निषेचन में जो है अंतर पूछा गया है ना, यही कहा गया है ना कि परागण निषेचन से किस प्रकार भिन्न है, तो किस प्रकार भिन्न है यानी कि क्या अंतर है इनमें। तो ये रहेगा आपका, तीन अंतर दिए गए हैं, दो नंबर का आपका क्वेश्चन है, तीनों अंतर आपको जो है लिख देना है। देखिए इसी प्रकार से लिखना है, तीनों अंतर दिए गए हैं, है ना। इसके बाद नौवे के अथवा का उत्तर देखेंगे तो इस प्रकार से रहेगा इसका नौवे के अथवा का उत्तर। इनमें से जो भी आपको लिखना है या फिर दोनों लिखना है तो लिख दीजिएगा। एकल जीवों द्वारा उपयोग किए जाने वाले प्रजनन के तरीके, तो विखंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण, बीजाणु पुनर्जनन, वनस्पति प्रसार, प्रचार। मैंने यहाँ पर पांच लिख दिए हैं, आप कोई चार लिख दीजिएगा, है ना। और विखंडन किसमें होता है, अमीबा और पैरामीशियम में। मुकुलन होता है यीस्ट और हाइड्रा में। बीजाणु विनिर्माण होता है, निर्माण, है ना, राइजोपस पेनिसिलियम में। बीजाणु पुनर्जनन तो प्लेनेरिया हाइड्रा इसके उदाहरण रहेंगे। तो नौ के अथवा का उत्तर आपका सामने दिया गया है, इसे आप देख सकते हैं। इसके बाद दसवें नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देख सकते हैं दसवें नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है, अंतिम पंक्ति में बैठे किसी विद्यार्थी को श्याम पत्र पढ़ने में कठिनाई होती है, यह विद्यार्थी किस दोष से पीड़ित है, इसे किस प्रकार संशोधित किया जा सकता है। तो दसवें नंबर का प्रश्न ये रहेगा, इसका उत्तर तो देखेंगे ही, साथ में इसका अथवा प्रश्न भी देख लेते हैं। देखिए दसवें का अथवा वाला प्रश्न दिया गया है, मानव नेत्र की सामान्य दृष्टि के लिए दूर बिंदु तथा निकट बिंदु नेत्र से कितनी दूरी पर जो है होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं दसवें का पूरा कंप्लीट आंसर नीचे। देख सकते हैं दसवें नंबर के प्रश्न का उत्तर दिया गया है। प्रश्न यही था आपका, अंतिम पंक्ति में बैठे किसी विद्यार्थी को श्यामपट्ट पढ़ने में कठिनाई होती है, वह विद्यार्थी जो है किस दृष्टि रोग से पीड़ित है, इसे किस प्रकार जो है संशोधित किया जा सकता है। उत्तर नीचे रहेगा, जो है इस विद्यार्थी को क्या है, इस विद्यार्थी को निकट दृष्टि दोष मायोपिया है, उसे उचित क्षमता के अवतल लेंस से संशोधित जो है किया जा सकता है। ये उत्तर रहेगा दसवें का। इसके बाद दस के अथवा का देख सकते हैं, दस के अथवा में पूछा गया था प्रश्न, प्रश्न भी देख सकते हैं और उत्तर भी। प्रश्न ये था, मानव नेत्र के सामान्य दृष्टि के लिए दूर बिंदु तथा निकट बिंदु नेत्र से कितनी दूरी पर होते हैं। तो दूर बिंदु जो होता है पच्चीस सेंटीमीटर और पच्चीस सेंटीमीटर आपके अनंत दूरी तक, ये आपका आंसर रहेगा दसवें के अथवा का। इसके बाद ग्यारहवें के प्रश्न का उत्तर दिया गया है, पहले प्रश्न हम देख लेते हैं। तो ग्यारह नंबर का प्रश्न आपका यहाँ पे जो है दिया गया है, देख सकते हैं, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ कौन सी हैं।
उनके उत्पाद क्या है ना। और अथवा में पूछा गया पादप में जल एवं खनिज लवणों का वहन किस प्रकार होता है, तो जाइलम द्वारा होता है वैसे तो, लेकिन आपको एक साइंस की लैंग्वेज में अच्छी तरीके से लिखना है दो चार लाइन में, है ना। तो चलिए देख लेते हैं ग्यारहवें का उत्तर। ग्यारह नंबर के प्रश्न का उत्तर सामने देख पा रहे होंगे, देख सकते हैं स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियां कौन सी हैं, उनको उत-, उपोत्पाद लिखिए, है ना। तो ये रहेगा उसका उत्तर, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ तक इसका उत्तर जो है कंप्लीट रहेगा ग्यारहवें नंबर के प्रश्न का, है ना। तो ये उत्तर कंप्लीट यहाँ पे रहेगा। इसके बाद ग्यारह के अथवा वाले का उत्तर देख लेते हैं नीचे, तो जिसमें पूछा गया था पौधों में जो है जल एवं खनिज लवणों का जो है परिवहन कैसे होता है, तो ये उसका उत्तर लिख देंगे, है ना। तो मेन आपको आंसर याद रखना है इसका जाइलम द्वारा होता है, जाइलम वाहिनिकाओं वाहिनियों द्वारा होता है। तो इसका उत्तर रहेगा आपका ग्यारह के अथवा का। इसके बाद बारह नंबर के प्रश्न का उत्तर देखें, उससे पहले मैं आपको प्रश्न दिखा दूं। तो प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये यहाँ पर रहेगा आपका प्रश्न, है ना, इस पेज में है। देखिए ये आपका दिया गया है वंशागत लक्षण क्या होते हैं। देखिए पूछा गया ना कि वंशागत लक्षण जो हैं क्या होते हैं और मेंडल के प्रयोग द्वारा कैसे पता चला कि लक्षण प्रभावी तथा अप्रभावी होते हैं। दो नंबर का प्रश्न है, इसका उत्तर देख लेते हैं बारह नंबर के प्रश्न का। तो बारह का उत्तर दिया गया है बेलक्षण, वंशागत लक्षण पूछे गए थे ना, बेलक्षण जो संत को, है ना, संतान को अपने माता पिता से प्राप्त होते हैं वंशानुगत लक्षण कहलाते हैं ना, जैसे बालों का रंग, आंखों का रंग, है ना, ये आदि आपके उदाहरण हो जाएंगे इसके। और इसका अथवा वाले का देखें बारह के, तो उत्तर दिया गया है सामने। तो मेंडल को कैसे पता चला कि जो है पौधे के लक्षण अप्रभावी तथा अप्रभावी होते हैं, तो ये उत्तर लिख देंगे इसका। एक कोई लिखना हो तो कोई भी लिख दीजिएगा, बारह का उत्तर रहेगा, ये बारह के अथवा वाले का उत्तर रहेगा, है ना। तो ये रहेगा आपका बारह का कंप्लीट आंसर। इसके बाद तेरह आपका प्रश्न है। पहले मैं आपको पेपर में प्रश्न दिखा दूं, वहाँ पे प्रश्न दिखाना अति आवश्यक होता है क्योंकि कन्फ्यूजन आप लोगों को जो है नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप गलत लिख देंगे तो यहाँ पे काम बिगड़ जाएगा। देखिए तेरहवें नंबर का प्रश्न आपको दिखाई दे रहा होगा, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा लिखी, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस की। हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं? तेरह का उत्तर देखेंगे अथवा के साथ, दोनों का उत्तर देख लेते हैं। देख सकते हैं तेरहवें नंबर के प्रश्न का उत्तर आप देख सकते हैं यहाँ पे अवतल दर्पण की मुख्य फोकस की परिभाषा लिखनी थी आपको, तो इस प्रकार से परिभाषा लिख देंगे और यहाँ पे इस प्रकार से इसका डायग्राम बना देंगे तो आपका एक भी अंक नहीं कटेगा। यदि आप डायग्राम बना देते हैं साइंस में तो आपका नंबर कटने के कोई चांस नहीं रहते। ये आप डायग्राम इसका जो है बना देंगे, मुख्य फोकस यहाँ पे बताया गया है और यहाँ पे ध्रुव होता है पी, है ना, और ये इसकी परिभाषा लिख दी गई है, तो इसे कैपिटल एफ से जो है दर्शाते हैं मुख्य फोकस को, है ना। इसके बाद है आपका तेरह के अथवा का उत्तर, है ना। हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं, यही क्वेश्चन है आपका। तो तेरह के अथवा का उत्तर आप इस प्रकार से जो है लिख सकते हैं, ये सामने उत्तर पूरा कंप्लीट रहेगा। इसके बाद चौदह का प्रश्न आपका था, तो प्रश्न पहले देख लेते हैं हम।
देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए, तो इस अगले पेज में आपका आंसर प्रश्न जो है दिया गया है तेरह चौदह का। तो प्रश्न है आपका यहाँ पर, प्रकाश वायु से एक दशमलव पाँच जीरो अपवर्तनांक की कांच की प्लेट में प्रवेश करता है, कांच की में प्रकाश की चाल कितनी होगी? निर्वात में प्रकाश की चाल जो है आपको पता होगा कि तीन गुणे दस की घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होती है, है ना। तो ये तो होती ही है, दिया गया है, इसमें प्रकाश की चाल लेकिन पूछी गई है। और अगला क्वेश्चन है आपका अथवा में इसका मीटर फोकस दूरी वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता जो है ज्ञात कीजिए। तो देख लेते हैं चौदह का उत्तर विथ अथवा। तो स्क्रीन पर चौदहवें नंबर के प्रश्न का उत्तर देख पा रहे होंगे, यही प्रश्न है, मिला लीजिए। और यहाँ पर ये दिया गया है आपको, तो देख लेते हैं यहाँ पे आंसर क्या रहेगा आपका। नीचे अपवर्तनांक लिखना है सबसे पहले आपको यहाँ पे जो दिया गया है, देखिए, है ना। इसके बाद आपको बढ़ना है आगे और ये आपका कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पे इसका हो जाता है, है ना। यहाँ तक आपका इसका सॉल्यूशन जो है हो जाएगा। और इसके बाद चौदह के अथवा का उत्तर दिया गया है आपको, है ना। तो ये उत्तर रहेगा आपका चौदह के अथवा वाले प्रश्न का। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पंद्रहवें नंबर के उत्तर की ओर। पहले प्रश्न हम जो है देख लेते हैं। प्रश्न यहाँ पे आपको अगले पेज में ये दिया गया है, देख सकते हैं पंद्रहवें नंबर का प्रश्न है, किसी विद्युत परिपथ में लघु पथन कब होता है? शॉर्ट सर्किट, है ना, शॉर्ट सर्किट कब होता है ना। तो दो चुंबकीय क्षेत्र हैं जो एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते, क्यों, है ना। दो चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को, जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं ना, वो एक दूसरे को काटती क्यों नहीं है? आंसर देखेंगे पंद्रह का दोनों प्रश्नों का, है ना, पंद्रह का अथवा का और पंद्रह के मेन क्वेश्चन का। चलिए देख लेते हैं आंसर नीचे आपका, तो ये सोलह का आ गया, ये रहेगा, है ना। तो पंद्रह का आंसर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, किसी विद्युत परिपथ में लघु पतन या शॉर्ट सर्किट जो है कब होता है, तो ये आंसर लिखेंगे उसका। तो विद्युत यंत्र में इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिख देना है। इसके बाद पंद्रह के अथवा का देखेंगे, दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, है ना, एक दूसरे को क्यों नहीं काटती, तो इसका ये रहेगा, इसका कारण ये रहेगा कंप्लीट, है ना। यहाँ तक आप इसको लिख देंगे। इसके बाद बढ़ते हैं सोलहवें नंबर के प्रश्न के उत्तर की ओर। यहाँ पे पहले प्रश्न देख लें, देखिए तो ये आपका यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है सोलहवें नंबर के प्रश्न का। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के आपसे कोई दो गुण पूछे गए हैं, है ना, यही ना है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कोई दो गुण लिखिए, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने की कोई दो तरीके लिखिए। तो सोलह का उत्तर देख लेते हैं, ये रहेगा प्रश्न नंबर सोलह का उत्तर। यहाँ पे देख सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कोई तीन गुण, दो गुण आपसे पूछे गए थे, आप तीन लिख देंगे तो बहुत अच्छे से आपका आंसर बन जाएगा। ये रहेगा आपका आंसर, देख सकते हैं तीनों गुण आपको चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के दिए गए हैं। इसके बाद चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के दो उपाय आपको पूछे गए थे, तो पहला उपाय दिया गया है, दूसरा और तीन उपाय यहाँ पे दिए गए हैं। तो सोलह के अथवा वाले का उत्तर जो है कंप्लीट यहाँ पर रहेगा ये।
और जो भी आपको लिखना हो लिख दीजिएगा। और इसके बाद बढ़ लेते हैं अठारह व सत्रह नंबर का प्रश्न है आपका। तो पहले मैं पेपर में क्वेश्चन दिखा दूँ, देख सकते हैं सत्रह नंबर का प्रश्न है, अजैव निम्नीकरण पदार्थ पर्यावरण को किस प्रकार जो है प्रभावित करते हैं, कोई दो प्रभाव लिखिए। पारितंत्र में अपघटकों की क्या भूमिका है। तो सत्रह का उत्तर देख लेते हैं अथवा के साथ। यही था सत्रह नंबर का प्रश्न और इसका उत्तर यहाँ पे होता है कंप्लीट। ये दो आपको पूछे गए थे प्रभाव, क्या प्रभाव पड़ते हैं अजैव निम्नीकरण पदार्थों के हमारे पर्यावरण पर। तो इस प्रकार से आप इन्हें लिख सकते हैं दोनों को। इसके बाद सत्रह के अथवा का उत्तर देख सकते हैं, पारिस्थितिक तंत्र संतुलन पूछा गया था, इस प्रकार से इसका आंसर आपका कंप्लीट रहेगा सत्रह के अथवा वाले का। इसके बाद अठारह का देखें, उससे पहले मैं आपको प्रश्न बताना चाहूँगा। तो प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पे वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत कहा जाता है, क्यों? इसका समीकरण के साथ जो है उदाहरण लिख दिए है ना। और अथवा में पूछा गया श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहा जाता है, तो अठारह का उत्तर देखेंगे आप यहाँ पे अथवा के साथ दोनों का उत्तर देख लेते हैं। तो अठारह नंबर का प्रश्न यहाँ पे स्क्रीन पर है, वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है, तो इनका समीकरण भी लिखना है। ये रहेगा आपका उत्तर, यहाँ पे देख सकते हैं समीकरण दोनों के यहाँ पे दिए गए हैं उदाहरण के साथ, ये रहेगा कंप्लीट आंसर। इसके बाद अठारह में पूछा गया था अथवा में, अठारह के अथवा में श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहा जाता है, ये रहेगा इसका कंप्लीट आंसर। तो देख सकते हैं पूरा। इसके बाद उन्नीस नंबर का प्रश्न है, तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए। पहले मैं प्रश्न पेपर में यहाँ पे दिखाऊंगा आपको कि क्वेश्चन यहाँ पे है, है ना। तो देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये आपका प्रश्न रहेगा, तंत्रिका कोशिका का जो है नामांकित चित्र बनाइए, है ना, ये रहेगा आपका। और इसके अथवा में प्रतिवर्ती क्रिया को स्पष्ट कीजिए। तो चलिए दोनों का उन्नीस का उत्तर देख लेते हैं। तीन नंबर का प्रश्न है आपका। तो स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे प्रश्न क्रमांक उन्नीस का उत्तर दिया गया है यहाँ पे तंत्रिका कोशिका यानी कि न्यूरॉन का आपको नामांकित चित्र बनाना था। तो इस प्रकार से आप उसको डायग्राम जो है बना देंगे, ये रहेगा आपका कंप्लीट डायग्राम इसका, और यही रहेगा। इसके बाद उन्नीस के अथवा में पूछा गया था आपसे जो क्वेश्चन प्रतिवर्ती क्रिया किसे कहते हैं ना, इसको समझाइए, तो ये आप लिख देंगे यहाँ पे। तो इस प्रकार से आपका उन्नीस का अथवा का और प्रश्न का उत्तर हो जाता है। इसके बाद बीस प्रश्न है, ओम का नियम लिखिए तथा इसका गणितीय रूप लिखिए, यही प्रश्न ना आपसे पूछा गया है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं हम। तो देख पा रहे होंगे आप प्रश्न आपका क्या था, यहाँ पे देखिए बीस नंबर का प्रश्न है आपका। देखिए ये आपकी स्क्रीन पर ठीक से दिखे उसके लिए मैं जूम आउट कर देता हूँ। देखिए ओम के नियम को समझाइए, इसका गणितीय रूप लिखिए। अथवा में ये आपका प्रश्न दिया गया है, इसका आंसर भी देखेंगे। किसी विद्युत परिपथ का व्यवस्था आरेख खींचिए जिसमें दो वोल्ट के तीन सेलों की बैटरी है ना, पाँच ओम प्रतिरोधक। तो इस प्रकार से हम इसका आंसर देखेंगे पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद, और इसका आंसर यहाँ पे देखेंगे हम कितने नंबर का हमारा यही था, बीस नंबर का। ओम का नियम लिखिए तथा इसका गणितीय रूप। तो देखिए ओम का नियम आपके सामने दिया गया है, ये ओम का नियम यहाँ पे दिया गया है। और इसके बाद इसका गणितीय रूप क्या लिखना है आपको, इसका गणितीय रूप आपका ये रहेगा, है ना, इसे लिख देंगे, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा बीस नंबर के प्रश्न का उत्तर। इसके बाद है आपका बीस के अथवा वाले में प्रश्न पूछा गया था, देखिए किसी विद्युत परिपथ का, देखिए यही क्वेश्चन था, आप क्वेश्चन यहाँ पर मिला लेंगे और ये आंसर आपका कंप्लीट इसका रहेगा। इस प्रकार से आप इसका जो है परिपथ का आरेख खींचना था ना, तो इसे आरेख खींच देंगे, ये आपका आंसर जो है बन जाएगा, है ना। तो ये आपका आंसर रहेगा बीस के अथवा नंबर के प्रश्न का। तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिख देना है। इसके बाद बढ़ते हैं इक्कीसवें नंबर के प्रश्न की ओर। इक्कीसवें नंबर का प्रश्न स्क्रीन पर है, परखनली ए एवं बी में समान लंबाई की मैग्नीशियम की पट्टी लीजिए, है ना। तो इसमें आपको ये पूरा क्वेश्चन दिया गया है, इसका अथवा वाला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। एक ग्वाला ताजे दूध में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला देता है, एक ग्वाला दूध बेचने वाला है ना। और ये आपको इसकी जो है परिस्थितियाँ दी गई हैं कि इसमें क्या क्या होता है। ताज़ा दूध के पीएच के मान में छः बदल कर थोड़ा क्षारीय क्यों बना देता है, और इस दूध को दही बनाने में अधिक समय क्यों लगता है, है ना, दूध अधिक देर तक वो रहता है। तो ये उन्नीस यानी कि इक्कीस का उत्तर हम देखेंगे नीचे। तो इक्कीसवें नंबर के प्रश्न का उत्तर आपके सामने दिया गया, यही प्रश्न था आपका, देख सकते हैं पूरा प्रश्न मिला लीजिएगा। इसके बाद उत्तर आपको इस प्रकार से लिख देना है, इसका कंप्लीट उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है इसका। इसके बाद है आपका इक्कीस के अथवा का, एक ग्वाला ताजी दूध में दो थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला देता है, इसकी परिस्थितियाँ हैं। इसके बाद ये आपको इसका आंसर लिख देना है, ये रहेगा इक्कीसवें का अथवा का आंसर, है ना, इक्कीस के अथवा का आंसर दिया गया है, दो पॉइंट रहेंगे इसमें। इसके बाद है बाईसवें नंबर के प्रश्न का उत्तर। इसके पहले मैं आपको प्रश्न दिखा दूँ यहाँ पे, तो देख पा रहे होंगे। देखिए अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हर एक सब्जेक्ट का सॉल्यूशन इसी चैनल पर मिलेगा, है ना, और आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए तैयारी करवाई जाएगी। ये रहेगा आपका चार संतृप्त हाइड्रोकार्बन के नाम एवं संरचना सूत्र लिखिए, और साबुन एवं अपमार्जक में कोई चार अंतर लिखिए। चार नंबर का आपका प्रश्न है और बाईसवें नंबर का प्रश्न है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे बाईस का जो है उत्तर। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये रहेगा आपका, ये कौन सा था, ये तेईस है, ये बाईस का उत्तर देखिए यहाँ पर रहेगा। प्रथम चार हाइड्रोकार्बन के नाम सूत्र एवं संरचना सूत्र लिखिए। तो देख पा रहे होंगे ये प्रथम जो है चार हाइड्रोकार्बन्स के नाम मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इनके संरचना सूत्र दिए गए हैं सामने, और इनकी संरचना जो है नीचे बनी हुई है, देख सकते हैं नीचे। तो ये इनकी संरचना बना देंगे, ये आपका मीथेन रहेगा, इसके बाद ब्यूटेन यहाँ पे, इथेन और प्रोपेन, तो इस प्रकार से इनकी संरचनाएं बना देंगे। तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है इतना लिखने के बाद, और ये है ना। इसके बाद बाईस के अथवा का आंसर देख पा रहे होंगे, साबुन एवं अपमार्जक में अंतर पूछा गया था। तो एक तरफ साबुन है, एक तरफ अपमार्जक है, तो इसके देख सकते हैं तीन अंतर आपको दिए गए हैं। इसके बाद है आपका तेईसवें का उत्तर। तो प्रश्न देख ही लिया होगा आपने पेपर में, और ये इसका आंसर रहेगा तेईसवें का पाचन तंत्र का, आपको मनुष्य के पाचन तंत्र का या आहार नाल का आपको यहाँ पे चित्र बनाना था, तो इस प्रकार से आपको इसका उत्तर दे देना है। देखिए यही प्रश्न पूछा गया है, मनुष्य के पाचन तंत्र का नामांकित चित्र, बंद एवं खुले रंध्र का नामांकित चित्र। चार नंबर का प्रश्न है, देख लेते हैं इसका उत्तर नीचे। यही दिया गया है आपका तेईसवें नंबर के प्रश्न का उत्तर, मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र ये रहेगा। इसके बाद है आपका तेईस के अथवा वाले का उत्तर यहाँ पे रंध्र, खुले एवं बंद रंध्र का जो है नामांकित चित्र आपको बनाना था और दो रंध्र के जो है कार्य लिख देंगे। तीन कार्य यहाँ पे दिए गए हैं, आप कोई दो लिख दीजिएगा, चल जाएगा आपका, ये कंप्लीट रहेगा। बाष्पोत्सर्जन की क्रिया में भाग लेना, ये रंध्र के कार्य होते हैं। इस प्रकार से ये खुला रंध्र यहाँ पे रहेगा, ये खुला रंध्र है, है ना, ये बंद रंध्र है। देखिए इसमें मैं आपको बता दूं कि जो गौण कोशिकाएं होती हैं ये बाहर की ओर ये पाई जाती हैं ना, यहाँ पे ये गौण कोशिकाएं होती हैं ये, और ये, ये दोनों में मिलती हैं, बंद रंध्र हो या खुला रंध्र हो, ये दोनों बाहर की ओर देखने को मिलेंगी हमें। ये गौण कोशिकाएं यहाँ पे कहलाती हैं ये। और सुरक्षा कोशिकाएं यानी कि रक्षक सेल इन्हें जिन्हें कहते हैं हम यहाँ पे, तो ये रक्षक सेल यहाँ पे पाई जाती हैं। देखिए यहाँ पे ये पाई जाती हैं, ये, ये इतनी है ना, ये, ये रक्षक सेल यहाँ पे पाई जाती है किसमें, तो ये दोनों पाई जाती हैं। और यहाँ पे रंध्र दोनों बीच में होता है, ये खुला हुआ रंध्र है, ये बंद रंध्र है, तो इसी में अंतर आपको दिख रहा होगा। तो इस प्रकार से आपको तेईस का अथवा का उत्तर लिख देना है और ये आपका आंसर पूरा कंप्लीट हो जाता है। देखिए तो एक से लेकर के देखिए एक से लेकर के तेईस तक के सभी क्वेश्चन के आंसर अथवा के साथ बता चुका हूँ। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जुड़ जाइए हमसे, Telegram ज्वाइन कर लेना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।